हेलो बच्चों, स्वागत है आपका आपकी क्लास थ्री की ईवीएस में। आज हम पढ़ेंगे लिविंग और Non living things, सजीव व निर्जीव वस्तुएँ। We see many things around us. हम अपने पास आसपास बहुत सी चीज़ें देखते हैं जिनमें से कुछ लिविंग होती हैं, कुछ Non living things होती हैं। Things that have life are living things. जिनमें जीवन होता है वे सजीव वस्तुएँ होती हैं, जैसे कि मनुष्य, जानवर और पौधे। Things that do not have life are Non living things. जिनमें जीवन नहीं होता वे निर्जीव वस्तुएँ होती हैं, जैसे कि छाता, टोकरी और truck. Living things can move, जगह बदल सकती हैं, कैन ग्रो, बढ़ सकते हैं, नीड्स फूड एंड वाटर, पानी व भोजन की आवश्यकता होती है, कैन ब्रीथ, सांस ले सकते हैं, कैन रिप्रोड्यूस, प्रजनन करते हैं। Non living things cannot move, घूम नहीं सकते, कैनॉट ग्रो, बढ़ नहीं सकते, कैनॉट ब्रीथ, सांस नहीं ले सकते, कैनॉट रिप्रोड्यूस, प्रजनन नहीं कर सकते, doesn't need food and water, भोजन व पानी की आवश्यकता नहीं होती, जैसे कि छाता, टोकरी और ट्रक को आप देख रहे हैं। ये सभी Non living things हैं, निर्जीव वस्तुएँ हैं, क्योंकि ये सब घूम फिर नहीं सकती। लिविंग थिंग्स कैन मूव, सजीव वस्तुएँ एक जगह से दूसरी जगह पर जा सकती हैं। Human being move using their legs. इंसान अपने पैरों का प्रयोग करके एक स्थान से दूसरे स्थान तक जा सकते हैं व अपनी जगह बदल सकते हैं। Animal use their legs to move. जानवर भी अपने पैरों का प्रयोग करके एक जगह से दूसरे जगह पर जाते हैं। जिन जानवरों के पैर नहीं होते, जैसे कि स्नेक और फिश, वे स्नेक क्रॉल्स, सांप रेंग कर एक जगह से दूसरी जगह जाता है। Fish swim in the water, मछलियाँ पानी में तैरकर एक जगह से दूसरी जगह तक जाती हैं। लिविंग थिंग्स ग्रो, सजीव वस्तुएँ बढ़ती हैं। बेबी, शिशु बड़ा होकर चाइल्ड यानी बच्चा बनता है और फिर और बड़ा होकर मैन, आदमी बन जाता है। बच्चे, बच्चों आप भी धीरे धीरे रोज़ बड़े हो रहे हैं। काफ, बछड़ा बड़ा होकर काऊ, गाय बनता है। आपने सभी ने देखा होगा बछड़ा गाय बनता है। इसी तरह से सीड, किसी भी पेड़ के बीज से, फल के बीज से, सीड से पहले पौधा प्लांट बनता है और फिर वह ट्री, पेड़ बन जाता है।
Living things need food and water. सजीव वस्तुओं को भोजन व पानी की आवश्यकता होती है। Human beings depend upon plants and animals for their food. सजीव अपने भोजन के लिए पौधों व अन्य जानवरों पर निर्भर रहते हैं। Plants make their own food using water, air and sunlight. पौधे हवा, सूर्य और पानी की सहायता से अपना भोजन स्वयं बनाते हैं। Animals depends upon plants and other animals for their food. जानवर भोजन के लिए पौधों पर व छोटे जानवरों पर निर्भर रहते हैं। Living things can breathe. जीवित वस्तुएँ सांस लेती हैं। Human beings and animals breathe using their lungs. मनुष्य और जानवर अपने फेफड़ों की सहायता से सांस लेते हैं। Living things can reproduce. सजीव प्रजनन करते हैं। Reproduction is the process in which a living things give birth to the young ones of its own kind. प्रजनन एक प्रक्रिया है जिसमें सजीव अपने जैसे बच्चों को जन्म देते हैं। A woman give birth to a baby. एक महिला अपने जैसे बच्चे को जन्म देती है। A cat give birth to a kitten. बिल्ली अपने जैसे बच्चे को जन्म देती है। Birds lay eggs from which young ones come out and slowly grow into adults. पक्षी अंडे देते हैं। अंडों में से पक्षियों के समान ही बच्चे निकलते हैं। Non living things निर्जीव वस्तुएँ। मैन मेड थिंग्स जो भी चीज़ें मनुष्य द्वारा बनाई गई हैं, जैसे कि घर, कप, टोकरी, कुर्सी, फुटबॉल, ट्रक, ये सभी निर्जीव वस्तुएँ हैं। नेचुरल थिंग्स प्राकृतिक वस्तुएँ। कुछ प्राकृतिक वस्तुएँ जैसे कि सूर्य, चाँद व पत्थर Non living things है। Now it's practice time. Exercise. Question number one, write living or non living things in front of the things. निम्न वस्तुओं के सामने सजीव व निर्जीव लिखिए। Question number two, write T in front of true and F in front of false. सही वाक्य के सामने टी और गलत वाक्य के सामने एफ लिखिए। First sentence is tree is a living thing. पेड़ सजीव हैं। बच्चों, आपको यह पता करना है पेड़ सजीव है या निर्जीव। पेड़ क्योंकि बड़े होते हैं, भोजन भी बनाते हैं, इसलिए पेड़ सजीव है, तो इसके सामने आप टी लिखेंगे। Horse is a non living thing. घोड़ा निर्जीव है। Key is a living thing. चाबी सजीव है। Man is a living thing. आदमी सजीव है।
बच्चों, इस कार्य को आप अपनी कॉपी में कर कर अपने स्कूल के व्हाट्सएप ग्रुप में भेजेंगे। तब तक thank you, bye bye बच्चों।